RASA International SCHOOL की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम संस्कृत का पाठ 16, जिसका नाम है ग्रामम, उसका अर्थ समझेंगे। पिछली वीडियो में हमने इसके शब्दार्थ व इसकी रीडिंग की थी, तो आइए शुरू करते हैं पाठ 16 ग्रामम स अर्थ। ग्रामम सुंदरम अस्ति। ग्रामम सुंदरम अस्ति। सुंदरम क्या होता है, हमने पढ़ा था सुंदर। तो ग्रामम क्या होता है, गांव। गांव कैसा है, सुंदर। गांव सुंदर है। ग्रामम सुंदरम अस्ति, गांव सुंदर है। ग्रामे कूपः सन्ति। तो कूपः हमने क्या पढ़ा था, कूपः होता है कुआं। तो गांव में कुएं हैं। गांव में क्या है, कुएं हैं। ग्राम कैसा है, गांव सुंदर है और गांव में कुएं हैं। कूपे जलम अस्ति। कूपे जलम अस्ति, जल क्या होता है, पानी होता है। अस्ति होता है है। कूपे होता है कुएं में, कुएं में जल है। जलम तत्र जनाः जलम पीवन्ति। तो तत्र जनाः क्या है, तत्र होता है यहाँ, जो तत्र होता है यहाँ या वहाँ, वहाँ लोग, यहाँ लोग जल पीते हैं। कहाँ पर, कुएं में। ग्रामे अनेके वृक्षाः सन्ति। गांव में अनेक वृक्ष होते हैं। गांव में क्या होता है, अनेक वृक्ष होते हैं वहाँ पर। आप इधर पिक्चर में भी देख रहे होंगे, चित्र में यहाँ पर बहुत सारे वृक्ष दिखाई दे रहे हैं आपको। तो ग्रामे अनेके वृक्षाः सन्ति, तो गांव में अनेक वृक्ष होते हैं। वृक्षों पर वृक्षेषु शुकः पिकः काकः च सन्ति। वृक्षों पर तोते, कोयल और कौए हैं। और वृक्ष पे कौन होता है, तोते भी होते हैं और कोयल भी होते हैं, कौए भी होते हैं, बहुत सारे पक्षी होते हैं। तोते शुकः हरितः भवन्ति। तो तोते कैसे हैं, तोते हरे होते हैं। पिकः काकः च श्यामा भवन्ति। और पिकः जो कोयल होती हैं और कौए होते हैं, वह कैसे होते हैं, कोयल और कौए कैसे होते हैं, काले होते हैं। ग्रामः ग्रामे एकम आश्रमम अपि अस्ति। ग्राम में क्या है? गांव में एक आश्रम है। गांव में एक आश्रम भी है। आश्रमे तापसः वसति। आश्रम में कौन बसता है? तापसा होता है तपस्वी। आश्रम में तपस्वी रहते हैं। ते प्रातः ईश्वरम नमति। तपस्वी कौन होते हैं? जो तपस्या करते हैं। यहाँ आप देख रहे होंगे चित्र में, यहाँ पर तपस्वी तपस्या कर रहे हैं। तो यह क्या करते हैं? ते प्रातः ईश्वरः नमति, नमन्ति। तो वे वे प्रातः सुबह ईश्वर को नमस्कार करते हैं। आश्रमे वानरः अपि भ्रमन्ति। और जो आश्रम में क्या होता है? बंदर भी हैं। अपि भ्रमंती, बंदर क्या करते हैं? आश्रम में घूमते हैं। बंदर क्या करते हैं? वानरः चणकान खादन्ति। और जो बंदर हैं वह क्या करते हैं? चने खाते हैं। अहम अपि ग्रामम गच्छामि। हम कहाँ जाते हैं? मेरा बड़ा भाई भी वहाँ जाता है। कहाँ जाता है? वहाँ पर जाता है। मम अग्रज अपि तत्र गच्छामि। मेरा बड़ा भाई भी वहाँ जाता है। मैं भी गांव जाता हूँ और मेरा बड़ा भाई भी वहाँ जाता है। कहाँ पर? आश्रम में जाता है। वहाँ लोग स्वस्थ होते हैं। तत्र जनाः स्वस्था भवन्ति। तो वहाँ जब जाते हैं आश्रम में तो वहाँ लोग कैसे होते हैं? स्वस्थ होते हैं। तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पाठ सोलह उसकी अर्थ समझा, उस पाठ का हमने अर्थ समझा।
तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।